Hello aspirants, welcome to Pathfinder. आप सभी लोगों का स्वागत है pahtfinder पर। दोस्तों, science and technology की डिस्कशन को कंटिन्यू करते हुए लेक्चर सिक्स लेकर के मैं जुड़ चुका हूं। अगर आप पहली बार हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो दोस्तों, science and technology के बेसिक्स को कवर करने के लिए ये सीरीज स्टार्ट की गई है। ऑलरेडी पांच लेक्चर्स आपको हमारे यहाँ पर इस चैनल पे science and technology की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। जरूर उन चैनल्स, उन वीडियोस को गो थ्रू कीजिए, तभी आपको आगे की डिस्कशन जो है वो समझ आएगी। एंड दोस्तों, I assure you कि सब बेसिक्स जो science and technology से संबंधित हैं उनको हम यहाँ पर कवर करेंगे। आप science and technology को इस लेक्चर सीरीज की मदद से अच्छे से समझ पाएंगे। मेरा नाम shubham sardhalia है। UPSC प्रिपरेशन में मैं आपका Educator हूँ, मेंटोर हूँ। अलग-अलग सब्जेक्ट्स को मैं आपके साथ में टेकअप करूंगा। दोस्तों, इस तरीके के टॉपिक्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारी UPSC प्रिपरेशन में, और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कंप्लीट सिलेबस को पढ़ना, क्योंकि अल्टीमेटली एक, दो या चार टॉपिक पढ़ने से एग्जाम क्वालिफाई नहीं होगा। एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए हमको कंप्लीट सिलेबस को डिटेल में, डेप्थ में पढ़ना है, जिसके लिए आपको जुड़ना होगा हमारे Plus और Iconic कोर्सेज में। सो Unacademy के बेहतरीन कोर्सेज आपको एक्सपर्ट फैकल्टी द्वारा कंप्लीट सिलेबस प्रिपरेशन, हर चीज जो एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए जरूरी है वो सब चीजें आपको पहुंचाई जाएंगी, आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी सिर्फ और सिर्फ Unacademy के Plus और Iconic सब्सक्रिप्शंस पे, जिनको आप मैसिव डिस्काउंट्स के साथ यूजिंग दिस कोड SAR10 प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे बाइलिंगुअल बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, नवंबर एक्सटेंशन ऑफर चल रहा है। फिफ्टींथ ऑफ नवंबर तक अगर आप SAR10 कोड का इस्तेमाल करते हुए एनरोल करते हैं तो आपको नाइन मंथ्स के साथ टू मंथ्स की फ्री Subscription, ट्वेल्व मंथ्स के साथ थ्री मंथ्स फ्री Subscription, इस तरीके से फ्री सब्सक्रिप्शंस आपको मिल जाएंगी। दोस्तों, पिछले कुछ सालों में ट्रेंड इस तरीके से देखा गया है कि सीसेट जो है वो काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड पार्ट होता जा रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो प्रीलिम्स के अंदर GS वन को तो क्वालिफाई कर लेते हैं, लेकिन सीसेट एक स्टम्बलिंग ब्लॉक बन जाता है। So don't let CSAT block your selection in UPSC. हम आपके सीसेट के सिलेबस को कवर करने के लिए, आपके सीसेट के एग्जाम में अच्छे से आप परफॉर्म कर पाए, इस उद्देश्य के साथ में स्पेशलाइज्ड सीसेट बैच लेकर के आए हैं, जहां पर टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा। हमारे इस बैच का प्राइस मात्र आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है अगर आप यूज करते हैं ये कोड SAR10। दोस्तों, Unacademy सिविल सर्विस चैंपियनशिप में आप मिल पाएंगे 2020 बैच के IAS officer गौरव सर से। सो, आपको इसमें, अ, Unacademy सिविल सर्विस चैंपियनशिप में हिस्सा लेना होगा। ये सब चीजें आपको नो कॉस्ट ईएमआई पे मिलती है, यानी कि आपको सारा का सारा अमाउंट एक साथ पे करने की जरूरत नहीं है। छोटे-छोटे मंथली इंस्टॉलमेंट्स में आप हमारे साथ में इन सभी चीजों को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, हम सिलेबस की डिस्कशन अगर करें तो स्पेस टेक्नोलॉजी हमारा कवर हो चुका था। आज के लेक्चर में हम प्लेनेटरी सिस्टम्स को भी कवर कर लेंगे। कल हमने, अ, पिछले लेक्चर में प्लेनेटरी सिस्टम्स की शुरुआत करी थी, तो प्लेनेटरी सिस्टम्स से आगे बढ़ते हुए इसका सेकंड जो कंपोनेंट है प्लेनेटरी सिस्टम्स का, जो, अ, टॉपिक डिस्कशन है, उसको हम इस लेक्चर में टेकअप करेंगे। प्लेनेटरी सिस्टम्स की शुरुआत हमने कल के लेक्चर में करी थी। सन, आठ प्लैनेट्स, उसके साथ में ड्वार्फ प्लैनेट्स, सैटेलाइट्स, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बात कर चुके थे। अगर आपको इसके बारे में आइडिया नहीं है तो प्लीज़ लेक्चर नंबर फाइव ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वहां पर हमने बहुत ही विस्तार पूर्वक समझा है कि किन क्राइटेरियाज की वजह से कोई ऑब्जेक्ट प्लैनेट बनता है, कोई ड्वार्फ प्लैनेट बनता है, क्या सैटेलाइट होता है, इस सभी बातों को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। दोस्तों, हमने ड्वार्फ प्लैनेट्स की बात करी थी, हमने वेरियस टर्म्स जो सोलर सिस्टम के संबंध में यूज होती है, प्लेनेटरी सिस्टम्स के संबंध में यूज होती हैं, जैसे asteroids, comets, meteoroids, meteors, meteoroids, ये तीन टर्म्स तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होती है। सो इनके बीच के डिफरेंस को हमने समझा था। इन सभी बातों को हम डिटेल से डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। आगे की डिस्कशन जो है वो आज हम करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ प्लैनेट्स के बारे में। सो आज की हमारी डिस्कशन जो है वो क्लासिफिकेशन ऑफ प्लैनेट्स से शुरू होगी। सो प्लैनेट्स जो हैं वो दो तरीके से क्लासीफाई किए जाते हैं। टोटल आठ प्लैनेट्स हैं, मैंने आपको कल बताया था पिछले लेक्चर में। सो आठ प्लैनेट्स हैं। आठ प्लैनेट्स किस तरीके से है सर? कुछ प्लैनेट्स इनर प्लैनेट हैं और कुछ प्लैनेट्स आउटर प्लैनेट्स हैं। तो ये इनर और आउटर क्या है? अब अगर हम इस टर्म को समझे, इनर क्या होता है? किसी चीज के अंदर। So inner planet has to be inside something, किसी के अंदर वो प्लैनेट होंगे जिस वजह से उन्हें इनर प्लैनेट्स कहा जाता है, और कोई ऐसी बाउंड्री होगी जिसके बाहर जो प्लैनेट्स हैं वो आउटर प्लैनेट्स कहलाते हैं। सो, इनके बारे में हम समझेंगे। इसके लिए हम एक इमेज जो है उसकी हेल्प लेंगे। सर ये है हमारा सन, आप देख रहे हैं यहाँ पर एक एस्टेरॉयड बेल्ट है और एंड में एक क्यूपियर बेल्ट नाम की एक रिंग ऑफ एस्टेरॉइड्स हमको मिल जाता है। अब विस्तार पूर्वक इसको दोस्तों समझने की कोशिश करेंगे। होता क्या है सर, एस्टेरॉइड्स की हमने बात करी थी। What is an asteroid? So asteroid was nothing but big rocks, बड़े-बड़े पत्थर जो सोलर सिस्टम में सूर्य के इर्द गिर्द घूम रहे थे। सो, जैसे ही हम पूरे के पूरे सोलर सिस्टम को देखते हैं ना, सन, सन के बाद Mercury, Venus, Earth, Mars, Mars के बाद जुपिटर आना चाहिए, लेकिन मार्स और जुपिटर के बीच में बड़े-बड़े पत्थरों की एक पूरी की पूरी रिंग है। इस तरीके से बड़े-बड़े पत्थर जो है वो रिवॉल्व कर रहे हैं सन के अराउंड। इस पत्थरों की पूरी की पूरी बेल्ट को नाम दिया गया है क्या? Asteroid belt. एस्टेरॉयड बेल्ट से इसको जाना जाता है, इस नाम से इसे जाना जाता है। ऐसी ही एक एस्टेरॉयड बेल्ट जो है वो नेपच्यून के बियॉन्ड भी आती है। ध्यान रखिए दोस्तों, एक एस्टेरॉइड्स की बेल्ट, एक पत्थरों की बेल्ट जो है वो मार्स और जुपिटर के बीच में है, और ऐसी ही एक बेल्ट आती है बियॉन्ड नेपच्यून, इसे नाम दिया गया है क्या? क्यूपियर बेल्ट। तो दोस्तों ये दोनों बेल्ट्स इंपॉर्टेंट है, है दोनों ही ये पत्थरों से बनी हुई है। अगर हम लोकेशन देखें एस्टेरॉयड बेल्ट की तो याद रखना है asteroid belt is between Mars and Jupiter. So sun से लेकर एस्टेरॉयड बेल्ट के बीच में जो प्लैनेट्स हैं, सन से लेकर एस्टेरॉयड बेल्ट के बीच में जो प्लैनेट्स हैं वो कहलाते हैं हमारे क्या? Inner planets. So inner planets कौन कौन से हुए? मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ और मार्स। और आउटसाइड एस्टेरॉयड बेल्ट जो प्लैनेट्स हैं वो कहलाते हैं क्या? वो हमारे कहते हैं आउटर प्लैनेट्स। तो हम ऐसा समझ सकते हैं सन से लेकर एस्टेरॉयड बेल्ट तक जो प्लैनेट्स आते हैं वो इनर प्लैनेट्स हैं, और एस्टेरॉयड बेल्ट से लेकर क्यूपियर बेल्ट तक जो प्लैनेट्स आते हैं वो हमारे आउटर प्लैनेट्स कहलाते हैं। आई होप यहाँ तक हमको चीजें समझ आई होंगी। सो डेफिनेशन अगर हम देखें तो डेफिनेशन एक सिंपल क्लासिफिकेशन क्या है सर, कि मार्स से लेकर के एस्टेरॉयड बेल्ट तक इनर प्लैनेट्स हैं और एस्टेरॉयड बेल्ट से लेकर के क्यूपियर बेल्ट तक आउटर प्लैनेट्स हैं। जो इनर प्लैनेट्स हैं इन्हें टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स भी कहते हैं। टेरेस्ट्रियल यानी कि लैंड, जहां पर जमीन हो, अर्थ लाइक प्लैनेट्स इनको कहा जाता है, क्योंकि मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ और मार्स ये तीनों ही एक जैसे हैं, टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स हैं, अर्थ लाइक प्लैनेट्स इनको कहा जाता है। सो इनर प्लैनेट्स और टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स बिल्कुल सेम है। साइमल्टेनियसली आउटर प्लैनेट्स के लिए एक टर्म और इस्तेमाल होता है जिसका नाम है Jovian planet. So if somebody asks us outer planet and Jovian planet, ये दोनों भी सेम होते हैं। सो एक बहुत बड़ा गैस जैसे प्लैनेट जो है वो जोवियन कहलाते हैं, क्योंकि आफ्टर मार्स क्या आता है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. ये साइज में काफी जायंट, काफी बड़े प्लैनेट्स हैं और इनका सरफेस पूरे तरीके से गैस से भरा हुआ है, जिस वजह से इन्हें जोवियन या गैस लाइक प्लैनेट्स भी जो है वो कहा जाता है। So inner planet and terrestrial planets are same. कौन कौन से हैं? मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ, मार्स। और आउटर प्लैनेट्स और जोवियन प्लैनेट्स आर सेम, ये कौन से हैं? जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून। सो ये क्लासिफिकेशन है प्लैनेट्स का। आई होप हमको ये चीज जो है वो याद रहेगी। दोस्तों इस इमेज में अगर हम देखें, हमने अपनी डिस्कशन में इस इमेज में नजर आने वाली हर एक चीज को विस्तार पूर्वक समझा है। हमने सन की बात कर ली, हमने प्लैनेट्स की बात कर ली, ये छोटा सा मून नजर आ रहा होगा आपको, यहां पर सेरेस है। सेरेस क्या था? एक ड्वार्फ प्लैनेट। कॉमेट्स को हमने डिस्कस किया था, एस्टेरॉइड्स है, इसी एस्टेरॉइड्स में से कुछ मीटियोरॉइड्स बनेंगे, उनमें से कुछ अर्थ के सरफेस में शामिल होंगे जो मीटियोर्स और मीटियोरॉइड्स की शेप ले लेंगे। प्लूटो है, अगेन ड्वार्फ प्लैनेट है, मेक मेक है, एरिस है, क्यूपियर बेल्ट है, ये सब चीजें प्लेनेटरी सिस्टम्स का पार्ट है और इन्हें हम विस्तार पूर्वक ऑलरेडी इस सिस्टम में समझ चुके हैं। आई होप यहां तक हमको चीजें समझ आई होंगी। सर इनर प्लेनेट की हम बात करें तो ये इनर प्लेनेट जो है वो सन और एस्टेरॉयड बेल्ट के बीच में आते हैं। I told you like that. ये टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स कहलाते हैं क्योंकि ये अर्थ की तरह होते हैं, इसके सरफेस पे हमें रॉक्स और मेटल्स जो है वो मिलते हैं। एग्जाम्पल क्या है टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स की या इनर प्लैनेट्स की? मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ और मार्स, ये चारों ही टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स हैं। Then we have outer planets. ये प्लैनेट्स जो है वो एस्टेरॉयड बेल्ट और क्यूपियर बेल्ट के बीच में आते हैं। कहां पर है क्यूपियर बेल्ट? नेपच्यून के आगे क्यूपियर बेल्ट है और मार्स और जुपिटर के बीच में एस्टेरॉयड बेल्ट है। सो इस एस्टेरॉयड बेल्ट और क्यूपियर बेल्ट के बीच में जो प्लैनेट्स हैं वो हमारे आउटर प्लैनेट्स कहलाते हैं। इन्हें गैस जाइंट प्लैनेट्स या जोवियन प्लैनेट्स के नाम से भी जाना जाता है। जोवियन प्लैनेट्स का अर्थ होता है जो जुपिटर की तरह है। सो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स जो है वो अर्थ जैसे थे, जोवियन प्लैनेट्स जो है वो जुपिटर के जैसे थे। सो, इसमें कौन कौन से आते हैं? जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, ये चार जोवियन प्लैनेट्स है। ये क्लासिफिकेशन है इन प्लैनेट्स की। आई होप हमको ये क्लासिफिकेशन जो है वो समझ आया होगा। दोस्तों आगे बढ़ करके हम बात करेंगे गोल्डीलॉक जोन, एक टर्म जो है वो यूज किया जाता है। सो सर गोल्डीलॉक जोन क्या है? इसको हैबिटेबल जोन भी कहा जाता है। हैबिटेबल यानी कि लिवेबल, यहां पर लाइफ पॉसिबल थी। सो हमें कैसे पता चलेगा लाइफ पॉसिबल है या नहीं है? एक तो सिंपल तरीका था, किसी इंसान को किसी प्लेनेट पे छोड़ा हो, फिर दो चार महीने बाद वापस जाकर के देखना, अगर तो जिंदा हुआ तो सबको बता देना कि हाँ वाकई में इस प्लेनेट पर लाइफ पॉसिबल है, ये हैबिटेबल जोन है। अगर नहीं बचा तो फिर बोल देना कि सॉरी इट वाज नॉट हैबिटेबल. लेकिन क्या ये वायबल था? वाज इट पॉसिबल कि जितने प्लैनेट्स हैं, जितने हमको स्पेस के अंदर ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं, वहां पर एक दो इंसानों को हर बार छोड़ा है? ऐसा पॉसिबल नहीं था। सो, कैसे पता चलता कि कोई प्लेनेट लिवेबल है या नहीं है? इसके लिए एक बड़ा सिंपल सा तरीका इस्तेमाल किया गया। हमारी बेसिक नेसेसिटीज में सबसे जरूरी होता है पानी, वाटर, ठीक है। जहां पर वाटर लिक्विड फॉर्म में होगा, एक्चुअली वाटर की तीन स्टेट्स होती है, right? Water is of three states. पहली स्टेट क्या है? सॉलिड, सेकंड है लिक्विड और थर्ड है गैस। सो, पानी जो है वो तीन स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है। सॉलिड कब होता है? जब वेरी लो टेम्परेचर हो, जो बहुत ठंड होगी तो वो सॉलिड होगा पानी। जब नॉर्मल टेम्परेचर होगा तो पानी लिक्विड होगा, और जब वेरी हॉट टेम्परेचर होगा, वेरी हाई टेम्परेचर होगा, उस समय पर पानी जो है वो गैस होगा। सो सिंपल सा क्लासिफिकेशन है, लाइफ के पॉसिबल होने के लिए हमें पानी लिक्विड फॉर्म में चाहिए। जहां कहीं पर हमें लिक्विड फॉर्म में पानी मिल जाएगा, इट मींस कि वहां पर टेम्परेचर जो है वो लाइफ को सपोर्ट करने लायक है। अगर कहीं पर पानी आइस के रूप में मिलता है, सॉलिड फॉर्म में मिलता है, यानी कि बहुत ज्यादा सर्दी होगी वहां पर। वहीं दूसरी ओर अगर कहीं बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर हुआ तो वहां पे पानी वेपर्स की फॉर्म में होगा। सो ना ही सॉलिड फॉर्म में अगर पानी है तो लाइफ पॉसिबल होगी, अब बहुत ज्यादा बर्फ में लाइफ पॉसिबल नहीं होती, और वहीं दूसरी ओर बहुत ज्यादा गर्मी है तो भी लाइफ पॉसिबल नहीं होगी। सो वो प्लैनेट्स जहां पर पानी लिक्विड फॉर्म में मौजूद है, हम समझ जाएंगे कि सर यहां पर लाइफ जो है वो पॉसिबल है, ठीक है सर। सो वो प्लैनेट्स जहां पर temperature is just right for water to remain liquid, जहां पर तापमान इतना है कि पानी हमारा लिक्विड रहे, वो हैबिटेबल या गोल्डीलॉक जोन कहलाता है। सो गोल्डीलॉक जोन की क्या डेफिनेशन है? ऐसा इलाका जहां पर टेम्परेचर की रेंज जो है वो इस तरीके की है कि पानी जो है वो तरल लिक्विड फॉर्म में रहेगा, वो गोल्डीलॉक जोन कहलाएगा। ये किसी भी स्टार के अराउंड कोई ऐसा एरिया हो सकता है किसी प्लेनेट पे, किसी ऑब्जेक्ट पे, जहां पर टेम्परेचर ना ही बहुत ज्यादा गर्म है और ना ही बहुत ज्यादा ठंडा है। टेम्परेचर इतना है कि उसके सरफेस पे अगर पानी मौजूद है तो पानी लिक्विड फॉर्म में होगा। इस शोज के ये एरिया लाइफ के लिए पॉसिबल है, इसे गोल्डीलॉक जोन के नाम से जाना जाता है। सो गोल्डीलॉक जोन जो है ये टर्म यहाँ पर इसके लिए इस्तेमाल होता है। आई होप हम यहाँ तक चीजों को समझ पाए होंगे। दोस्तों अब एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आती है, हमें कैसे पता चला कि सन कैसा है, सन पर क्या है, ये सब चीजें कैसी थी। सर इसके लिए जो इजीएस्ट पॉसिबल तरीका था वो इन चीजों को देखना था। डिस्टेंट ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए हम एक डिवाइस यूज करते हैं जिसका नाम होता है telescope. Telescope क्या है, किस तरीके से इसका इस्तेमाल होता है, ये हम समझेंगे। सो, कोई बहुत ही दूर का ऑब्जेक्ट था तो उसे देखने के लिए we need to have a bigger eye. अब ये टर्म काफी ज्यादा ऐसे अजीब सा लगेगा, बिगर आई का क्या मतलब है कि सर आंखें बड़ी बड़ी करके देखना है। मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा तो हम समझ पाएंगे बिगर आई का क्या अर्थ था। दूर से आने वाले ऑब्जेक्ट की लाइट जो है वो हमें कैप्चर करनी थी, तभी हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते। सो होता क्या है सर, हमें कोई चीज कब नजर आती है? आप एक रूम में बैठे हैं और रूम में बिल्कुल अंधेरा है, पिच डार्क है, तो आपको कोई भी चीज वहां पर नजर नहीं आती है, लेकिन मोमेंट उस कमरे में आप लाइट ऑन करते हैं आपको सब चीजें नजर आना शुरू हो जाती हैं कि ये सामने रूम में टीवी लगा है, यहाँ पर एक वार्डरोब है, यहाँ पे बेड है, यहाँ पे एक चेयर रखी है। सो ये कैसे पॉसिबल हुआ? जब अंधेरा था तो क्या वो सामान वहां पर नहीं था, और लाइट के ऑन होते ही वो सामान हमें क्यों नजर आना शुरू हो गया? किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए क्या जरूरी है? मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर एक लाइट जो है वो फॉल करती है, लाइट थोड़ी सी टेढ़ी हो गई, इस तरीके से ये एक ऑब्जेक्ट था। सो इस ऑब्जेक्ट को कब हम देख पाएंगे? जब इस ऑब्जेक्ट के ऊपर किसी सोर्स से लाइट आकर के गिरती है और ये लाइट इस पर टकरा करके वापस रिफ्लेक्ट होती है और हमारी आंखों तक पहुंचती है। जब हमारी आंख में ये लाइट पहुंच पाएगी तो हम देख पाएंगे कि वाकई में सामने एक ऑब्जेक्ट रखा गया है। सो ऑब्जेक्ट के दिखने के लिए लाइट का होना जरूरी था। हमें ऑब्जेक्ट तब दिखता है जब ये लाइट जो है उस ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट होकर वापस हमारी आंखों में आती है। इसके लिए एक टाइम पीरियड जो है वो लगता होगा, कुछ just very small fraction of seconds जो है वो लगता होगा, लेकिन क्योंकि लाइट की स्पीड बहुत ज्यादा तेज है तो हमें इमीडिएटली वो ऑब्जेक्ट दिखना शुरू हो जाता है, क्योंकि वन थाउजेंड और वन मिलियंथ ऑफ सेकंड में हमें ये लाइट जो है वो दिखना शुरू हो जाती है। क्यों? क्योंकि सर लाइट की स्पीड क्या है? थ्री लाख किलोमीटर पर सेकंड। एक सेकंड में वो तीन लाख किलोमीटर का सफर कर लेती है। तो हमारे रूम कितना ही बड़ा होगा, हमारा रूम जो है वो ज्यादा से ज्यादा कुछ स्क्वायर फीट का होगा। सो इस वजह से सेकंड के हजारवें या लाखवें हिस्से में ही वो लाइट हमारी आंख तक पहुंच जाती है, तो हमें पता नहीं चल पाता कि कितनी जल्दी वो लाइट वापस आ गई। अब किसी भी चीज को देखने के लिए सिंपलेस्ट तरीका क्या था या ओनली पॉसिबल वे क्या था कि उससे रिफ्लेक्ट होकर आने वाली लाइट हमारी आंख में पड़े। इस वजह से जब लाइट रूम में होती नहीं है सो लाइट इससे टकराती भी नहीं है और रिफ्लेक्ट भी नहीं करती और हम अंधेरे में किसी ऑब्जेक्ट को देख भी नहीं पाते, राइट। सो अब telescope का यहां पर क्या रोल था, इसको हमें समझना होगा। telescope क्या करता था, दूर से आने वाले ऑब्जेक्ट्स की लाइट को कैप्चर करता था और उसे हमारे रेटिना के ऊपर फोकस करता था। दोस्तों मान लीजिए मेरे रूम में मेरे सामने टीवी लगा था, मैं यहां बैठा था, ठीक है, मैं I was sitting here, यहां पर टीवी था, टीवी यहां पे एक लाइट सोर्स से लाइट जो है वो जल रही थी। सो लाइट इस टीवी पे पड़ रही है, इस टीवी से लाइट रिफ्लेक्ट होकर के मेरी आंखों में पड़ रही है, I am able to see this TV, right. अब क्या हुआ, जब कोई ऑब्जेक्ट बहुत दूर है, ये मान लीजिए लैक्स ऑफ किलोमीटर्स दूर एक ऑब्जेक्ट है, इससे लाइट रिफ्लेक्ट होकर के आ रही है, इससे लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट होकर के आ रही है। बहुत लंबा सफर, लाखों किलोमीटर का सफर लाइट तय कर रही है। अब क्या है सर, ये लाइट जैसे जैसे ट्रेवल करती जाती है लाइट बिखरती जाती है। सो अगर हमारी आई यहाँ पर है, सो इससे आने वाली पूरी की पूरी लाइट जो है वो हमारी आंख तक नहीं पहुंचेगी। ये हमारी आंख, इसका कुछ पोर्शन ही जो है वो हमारी आंख तक पहुंचेगा। जब तक पूरे ऑब्जेक्ट की लाइट हमारी आंखों पे नहीं पड़ती है हमें वो पूरा ऑब्जेक्ट नजर नहीं आता। इस वजह से तारों से एक छोटा सा डॉट दिखता है तारा। क्यों? क्योंकि उस तारे से पूरी की पूरी आने वाली लाइट हम तक नहीं पहुंचती है। लेकिन अगर सर सिंपल सा तरीका था, अगर मैं ये ऑब्जेक्ट था, अभी तक ऑब्जेक्ट की लाइट जो है वो कुछ इस तरीके से जा रही थी, इसकी पूरी की पूरी लाइट जो है वो हमारी आंख तक नहीं पहुंच रही थी। लेकिन अगर मैं कुछ ऐसा कर लूं कि एक ऐसी डिवाइस यहां पर लगाऊं जो इस पूरी की पूरी लाइट को कैप्चर करे और इस लाइट को कैप्चर करके मेरी आंख के ऊपर फोकस कर दे, ये जो सारी की सारी बिखरी हुई लाइट थी इसको अगर मैं एक किसी ऑब्जेक्ट से कैप्चर कर लूं और वापस उसको आंख के ऊपर फोकस करूं तो अब मुझे ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट नजर आना शुरू हो जाए। दूर से देखने पर एक छोटा सा डॉट नजर आने वाला स्टार या कोई प्लेनेट जो है, जब उसको telescope में देखते हैं हमें वो पूरा का पूरा नजर आता है। पहले वो डॉट क्यों दिख रहा था? क्योंकि उसके सरफेस से छोटा सा पोर्शन ऑफ लाइट हमारी आंखों तक पहुंच रहा था, तो एक बड़े ऑब्जेक्ट से छोटा सा पोर्शन एक डॉट की तरह हमारे आंख में इमेज फॉर्म कर रहा था। ये काम करता है सर telescope. telescope क्या करता है? कुछ इस प्रकार की डिवाइस है। सो telescope दूर से आने वाली लाइट्स को कैप्चर करेगा और इनको कैप्चर करके एक पॉइंट पर फोकस कर देगा। कैसे फोकस करेगा? ये दूर की लाइट को कैप्चर करेगा, इस लाइट को एक पॉइंट पे फोकस कर देगा। जैसे ही उस पॉइंट पे ये लाइट फोकस होगी हम इस ऑब्जेक्ट को देख पाएंगे। समझ आ रहा है सर? दोबारा से एक बार समझते हैं। सो telescope के अंदर इस तरीके से लेंस जो है वो लगे होते हैं। इससे आने वाली लाइट जो कि नॉर्मल कंडीशंस में सारी की सारी लाइट हमारी आंखों पे नहीं पड़ती, नॉर्मल कंडीशंस में वो अगर हमारी ह्यूमन आई इस तरीके से है तो नॉर्मल कंडीशंस में ये लाइट जो है वो इस तरीके से पास कर जाती, तो सिर्फ एक पोर्शन ऑफ लाइट हमारी आंख में पड़ता, जिस वजह से हमें ये ऑब्जेक्ट एक डॉट की तरह नजर आता। लेकिन telescope ने क्या किया, इस सारी की सारी लाइट को एक पॉइंट पे फोकस कर दिया, इस सारी की सारी लाइट को एक पॉइंट पे फोकस कर दिया। इस पॉइंट पर अब इस ऑब्जेक्ट से आने वाली सारी की सारी लाइट पड़ रही थी, तो हम पूरे तरीके से इस ऑब्जेक्ट को देख पा रहे थे। ये काम होता है एक telescope का। सो telescope क्यों हमें दूर की चीजों को दिखाता था, आई होप अब हमको समझ जो है वो आ गया होगा। सो जब बात आई स्पेस में चीजों को देखने की, सो हमें एक डिवाइस, telescope नाम की डिवाइस की जरूरत थी। ये telescope नाम की डिवाइस जो है वो क्या करती है, telescope lens works as a big eye, जिसमें बड़ी आंख की बात कर रहा था। सो ये लेंस जो है ये बिग आई का काम करते हैं कि जितनी लाइट है उसे कैप्चर कर लो, उसे एक पॉइंट पे फोकस करो ताकि हम ह्यूमन आई से उस ऑब्जेक्ट को देख सकें।
सो बिग आई का रोल प्ले करता था ताकि दूर के ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट को एक जगह पे फोकस जो है वो किया जा सके। इसके लिए आपने छोटे-छोटे telescopes देखे होंगे जो ऑब्जर्वेटरीज में या नॉर्मली कई लोगों ने घर पे रखे होते हैं, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है उन telescope से हम इतनी डिटेल जो है वो नहीं प्राप्त कर सकते। कुछ इंपॉर्टेंट telescopes की अगर मैं बात करूं दोस्तों, जब हम ये एक ओवरव्यू मैं आपको चीजों का दे रहा हूं, जब हमें इन डेप्थ पढ़ना है, जैसे हम हमारी जो Plus और Iconic क्लासेस में पढ़ते हैं तो उसमें हम अलग-अलग टाइप्स के telescope को डिस्कस करेंगे। गामा रे telescope है, एक्सरे telescope है, विजिबल रेज telescope है। हम कुछ इंपॉर्टेंट telescopes को मैं आप की जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। जैसे हबल space telescope है, ये पहला ऐसा एक मेजर ऑप्टिकल telescope था जिसे स्पेस में प्लेस किया गया था। अब क्या है कि अर्थ पे रह करके ये जो लाइट आ रही है या अर्थ पे रह करके ऑब्जेक्ट को देखना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, सारी लाइट्स यहाँ तक सही ढंग से नहीं पहुंच पाती हैं। इस वजह से चीजों की क्लियरर लुक के लिए स्पेस एजेंसीज ने अंतरिक्ष के अंदर ही telescope लगाना शुरू कर दिए। So one of the first optical telescope जो स्पेस में प्लेस किया गया था इन नाइनटीन नाइंटीज़, 1990 में, इसका नाम था हबल space telescope. ये क्या करता था सर? विजिबल लाइट आपको मालूम होगा, VIBGYOR, VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, आपने नाम सुना होगा अलग अलग टाइप की लाइट्स का। सो, एक होती है अल्ट्रा वायलेट, एक होती है इंफ्रारेड। अल्ट्रा वायलेट और इंफ्रारेड के बीच में आता है विबग्योर। विबग्योर क्या है सर? ये विजिबल लाइट का स्पेक्ट्रम है। सूरज से अलग-अलग प्रकार की रेज जो है वो लाइट की आ रही है, कुछ एक्स रेज है, कुछ गामा रेज है, कुछ अल्ट्रा वायलेट है, कुछ इंफ्रारेड है। हर टाइप की रे को हम नहीं देख पाते हैं, हम कुछ सेलेक्टिव टाइप ऑफ रेज को देख पाते हैं, जिन्हें हम देख पाते हैं वो कहलाती है visible rays. So visible rays जो है वो सात रंगों से बनती है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. वो लाइट जो वायलेट के बियॉन्ड है वो कहलाती है अल्ट्रा वायलेट, जो रेड के बिफोर है वो कहलाती है इंफ्रारेड। सो ये डिपेंड करता है लाइट की फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ पे। अब फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ क्या है, इसको थोड़ा सा अगर हम समझने की कोशिश करें, क्विक ओवरव्यू मैं इसका आपको दे देता हूं। कोई भी लाइट जो है वो वेव फॉर्म में ट्रेवल करती है, इस तरीके से सीधा नहीं ट्रेवल करती है, वो वेव फॉर्म में ट्रेवल करती है। सो वेव जो है उसमें दो सरफेस होते हैं, एक होता है क्रेस्ट और एक होता है ट्रफ। सो वेव कभी हाइट पे जाती है फिर नीचे आती है, कभी हाइट पे जाती है कभी नीचे आती है। सो, दो एडजेसेंट क्रेस्ट या दो एडजेसेंट ट्रफ के बीच का जो डिस्टेंस है वो वेव की लेंथ कहलाती है। तो कुछ रेज जो है वो ज्यादा वेवलेंथ की, कुछ कम वेवलेंथ की होती है, इस हिसाब से वेव्स को जो है वो डिमार्केट किया जाता है। सो हबल space telescope क्या करता था, ये विजिबल लाइट को ऑब्जर्व करता था। कुछ इस प्रकार का दिखता है ये हबल space telescope. नाइनटीन नाइंटीज़ में इसकी शुरुआत हुई थी और इस हबल space telescope को हाल ही में जेम्स वेब telescope द्वारा रिप्लेस किया गया है। अभी हम जेम्स वेब telescope की भी बात करेंगे।
इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट telescope है Kepler's telescope. It was launched in 2009 as NASA's discovery programme. ये भी स्पेस के अंदर लगाया गया है। It is dedicated to finding planets outside the solar system. हमने प्लेनेटरी सिस्टम्स में सिर्फ वही प्लैनेट्स को डिस्कस करा जो हमारे सौर मंडल के अंदर थे, लेकिन इसका क्या मतलब है कि सौर मंडल के बाहर कोई भी प्लैनेट्स नहीं है सर। सन के आसपास कुछ प्लैनेट्स हैं, ऐसे ही सन जैसे हजारों लाखों स्टार्स हैं, उनके इर्द गिर्द कुछ प्लैनेट्स घूम रहे होंगे। सो केपलर telescope 2009 से उन सभी प्लैनेट्स की तलाश कर रहा है जो सोलर सिस्टम के बाहर मौजूद है। कुछ इस प्रकार का दिखता है ये केपलर्स telescope. उसके बाद आया सर जेम्स वेब telescope. ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी और नासा ने, इवन कैनेडियन स्पेस एजेंसी ने मिलकर के लॉन्च किया था दिसंबर 2021 में, और जुलाई 2022 में इसने अपनी पहली तस्वीरें जो है वो भेजी। telescope का क्या काम था? दूर से आने वाले ऑब्जेक्ट की तस्वीरों को कैप्चर करके हमें भेजना। सर इसे टाइम मशीन के नाम से जाना जाता है। क्यों जाना जाता है वो मैं आपको बताऊंगा। जेम्स वेब telescope ने हमें कुछ ऐसी तस्वीरें भेजी सर जो कई लाख साल पुरानी थी, मिलियंस ऑफ ईयर पहले की तस्वीरें हमें भेजी। ऑलमोस्ट जब बिग बैंग हुआ था उसके आसपास के समय की तस्वीरें हमें भेजी। सो 2022 में हमने वो तस्वीरें देखी जो एक्चुअली मिलियंस ऑफ ईयर पहले की थी। ये कैसे पॉसिबल हुआ? टाइम मशीन क्या होती है सर? टाइम मशीन होती है जो हमें पुरानी चीजों को दिखाए। सो जेम्स वेब telescope ने हमें 2022 में ऐसी चीजें दिखाई जो एक्चुअल में मिलियंस ऑफ साल पहले की थी। ये कैसे पॉसिबल था सर? इसके लिए हमें दोबारा उस लॉजिक पे जाना है। हमें कोई भी ऑब्जेक्ट कब नजर आता है? जब उससे लाइट रिफ्लेक्ट होकर के हमारी आंखों में गिरती है, राइट? अब जेम्स वेब telescope ने कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स देखे जो इतने ज्यादा दूर थे कि उनसे आने वाली लाइट को जेम्स वेब telescope तक पहुंचने में भी मिलियंस ऑफ ईयर्स लग गए। सो मिलियंस ऑफ ईयर्स के बाद वो लाइट जब जेम्स वेब telescope तक पहुंची, सो वो लाइट क्या दिखा रही थी? इस लाइट ने उस ऑब्जेक्ट की वो तस्वीर दिखाई जो एक्चुअल में मिलियंस ऑफ ईयर पहले की थी। सो इस वजह से इस तरीके की डिवाइसेस जो हैं वो टाइम मशीन कहलाती हैं, क्योंकि ये जब तस्वीरें कैप्चर करती हैं तो एक्चुअल में वो कई करोड़ किलोमीटर का सफर तय करके आई होती हैं, जिसमें कई सालों का वक्त लग जाता है। जिस वजह से जेम्स वेब telescope जैसे इंपॉर्टेंट telescope जो हैं वो फार अवे ऑब्जेक्ट्स की लाखों साल पुरानी तस्वीरें दिखाते हैं, जिस वजह से इन्हें टाइम मशीन भी कहा जाता है। The light coming from those objects, stars और गैलेक्सीज जिन्हें ये telescope कैप्चर करते हैं, उनकी जर्नी जो है वो मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले शुरू हुई थी और उसके बाद वो हमारे telescope तक पहुंची है। तो सर इस तरीके से प्लेनेटरी सिस्टम्स का पूरा का पूरा डिस्कशन जो है वो कवर हो जाता है। हम बेसिक्स में उम्मीद करता हूं प्लेनेटरी सिस्टम्स के समझ पाए होंगे। कभी न्यूज़ के अंदर कोई भी टॉपिक आपको इससे रिलेटेड या कोई आर्टिकल इससे रिलेटेड मिलता है तो वो हमें समझना होगा, उसे अंडरस्टैंड करना होगा, क्योंकि एग्जाम में उनसे सवाल हमें पूछे जा सकते हैं।
दोस्तों प्लेनेटरी सिस्टम्स की डिस्कशन जो है वो शुरू हमारे ने स्टार्ट करी थी और उसकी डिस्कशन एंड जो है वो हो चुकी है। हम नेक्स्ट लेक्चर में एक नया science and technology का टॉपिक जो है वो टेकअप करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से ये टॉपिक समझ आ रहे होंगे, आप इन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर पा रहे होंगे। दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो ज़रूर इन्हें शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने वैल्यूएबल फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर दीजिएगा। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर्स है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी प्लस और Iconic कोर्सेज, क्योंकि सिर्फ कुछ लेक्चर्स पढ़ने से UPSC तो क्वालिफाई नहीं होगा ना सर, हर एक टॉपिक को इन डेप्थ इन डिटेल पढ़ना है। इसके लिए आपको हमारे प्लस और Iconic कोर्सेज के साथ जुड़ना होगा, आपको यूज करना है ये कोड SAR10। ये कोड आपको मैसिव डिस्काउंट्स हमारे सभी कोर्सेज पे दिलाएगा। तो दोस्तों डेफिनेटली हमारे साथ एनरोल करें, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करें और जल्द से जल्द इसको एग्जाम को क्वालिफाई करके भारत की ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा बने। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।